श्री गनेशा या नमाहा नमशकार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा का हमारी दैनिक जीवन में विशेश महत्व होता है क्यूंकि चंद्रमा सबसे गतिमान ग्रह है और हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं जैसे चंद्रमा एकजैसा नहीं होता हमारा दिन भी एकजैसा नहीं होता तो आईए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आरहे हैं आपका मन शांत रहेगा प्रसंदन रहेगा आप टेंशन फ्री रहोगे जोश और उटसाह सुबे से आपके अंदर देखने वाला होगा इस दिन खास करके स्त्री और आपके ससुराल पक्ष से लाब होने की आपको बहुत ज्यादा संभावना रहेगी इस समय में आप कई मामलों में सफलता हासिल करोगे आपका लाइप पार्टनर आपको पूरी तरह से सहयोग करेगा इस समय मे आप अपनी जन्मभूमी से और विदेश से दोनों और से धन कमा सकते हो इस समय में आपकी आर्थिक सिदी काफी मजबूत रहेगी इस समय में आपको धन कमाने के नए नए जरिये भी मिल सकते है अगर आप बिजनेस करते है और वो बिजनेस पार्टनर शीप में है तो वहा भी आपको अच्छा लाब मिल सकता है इस समय में आप कला के छेत्र में अच्छा प्रदर्शन करोगे जोतिस विद्या आध्धात्म जैसी चीजों में आपकी रुची ज्यादा होगी इस समय में आपकी बोली में मिठास नजर आएगी और आपकी बुद्धी तीवरगती से का करेगी आप इस दिन कुछ नया सोचोगे अपने काम को आगे बढ़ाओगे और इस वज़े से आपके डेली की इंकम भी बढ़ेगी अगर परसनल लाइफ के बात करते हैं लव लाइफ के बात करते हैं तो इस समय में लव लाइफ और बहतर बनने वाली है अपने पार्टर क के लिए हर तरह से ये समय आप के लिए अच्छा रहेगा घर परिवार में खुश्णमा माहोल रहेगा मैरिड लाइक भी इस समय में बहतरीन रहेगी अपने परिवार को खुश करे और आपके अपनों को थोड़ा ज्यादा समय दे ये वक्त कही घूमने फिरने के लिए एं कर पढ़ाई करने का है अच्छे समय का पूरा लाप जरूर उठाए अपने टारगेट सेट करें और उस और पूरी लगन से बढ़े काम्याबी मिल कर ही रहेगी अगर स्वास्त की बात करते हैं तो इस समय में आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा मांसीक परिशानिया नह बीमारी आपसे दूर ही रहेगी इस दिन आपके लिए सप्रिद रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा और छे अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग् राशी फल परिणाम में बदलाव दीख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा